नमस्कार, मैं विवेक और आप देख रहे हैं Taazaa News. दोस्तों, आज जो घटना हम आपको बताने वाले हैं ये bihar के मधुबनी जिले की है, जहां पर एक गांव है बरेल नाम का। वहां पर दो बच्चों की दूध से उबलते हुए कराह में गिरने से मौत हो गई है। ग्रामीणों ने बताया कि गांव के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति रामविलास दास, जिनकी उम्र 100 वर्ष थी, उनकी मृत्यु के बाद उनके श्राद्ध कर्म का काम चल रहा था, जिस कारण 200 लीटर दूध मंगवाया गया था और उसे घर के बाहर एक बड़े से कराहे में उबलने के लिए रखा गया था। तभी गांव में ही एक पास की लड़की, जिसकी उम्र 5 साल थी, उसका नाम अंजलि था, वो अपनी गोद में 1.5 साल के बच्चे को लेके उस उबलते हुए दूध के पास पहुंची और उसे देखने लगी। तभी उसका संतुलन बिगड़ गया और वो गोद में उठाए उस 1.5 साल के बच्चे के साथ उसी कराहे में जा गिरी। दोनों बुरी तरह से जलने के बाद, क्योंकि कराहे के पास कोई व्यक्ति भी नहीं था और जब तक लोग आए दोनों बुरी तरीके से जल चुके थे। आनन फानन में ही उन्हें गांव के एक पास के अस्पताल खुटौना में ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने मामले की गंभीरता को देखते हुए उन्हें मधुबन के सदर अस्पताल में रेफर कर दिया, जो कि वहां से 35 किलोमीटर दूर था। सदर अस्पताल में पहुंचने के बाद भी डॉक्टर ने उन्हें वहां से डीएमसीएच में रेफर कर दिया, जो कि करीब 45 किलोमीटर दूर था। इसी बीच 1.5 साल के मासूम की मौत हो जाती है, लेकिन अंजलि तब तक जीवित थी। डीएमसीएच अस्पताल में पहुंचने के बाद अंजलि को फिर किसी अन्य अस्पताल में रेफर कर दिया गया, लेकिन अब परिजनों के पास इलाज के लिए अथवा एम्बुलेंस के लिए पैसे नहीं थे, अतः वो मदद की आस में उसी अस्पताल में बैठे रहे और इसी बीच अंजलि ने भी दम तोड़ दिया। bihar सरकार भले ही कितने दावे कर ले अस्पताल को लेकर, एम्बुलेंस को लेकर, लेकिन जब जरूरत पड़ने पर लोगों को वो सुविधा ही ना मिले तो क्या करें ऐसी सुविधाओं का।